एच लोकप वीडियो के पार्ट नंबर सिक्स में आप सभी का एक वार फिर से वेलकम है आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको एच लोकप फंक्शन का प्रियोग करके सम कैसे निकालते हैं वो मैं आपको सिखाने वाला हूँ मेरे पास यहाँ यहाँ पर एक सेल्स रिपोर्ट है यहाँ पर अलग-अलग employee ने मंत में अलग-अलग unit sale की है तो मुझे उनका यहाँ पर total unit को निकालना है कि total जन्वरी sale लेकर अप्रेल तक कितनी unit sale कर चुका है वो भी एच लोकप Hudson का प्रियोग करके हम यहाँ पर equal sign प्रेस करेंगे और h look up function को insert कराएंगे look up value में मैं name को select करूँगा comma उसके बाद मैं complete table को select कर लूँगा with name के साथ उसके बाद मैं comma लगाऊँगा अगर मानलो मुझे इसका जनवरी का सम चाहिए तो यहाँ पर मैं two type करूँगा comma zero agate match के लिए और bracket close और antrum जैसे करते हैं तो यहाँ पर मुझे जनवरी का जो sale है वो तो मुझे दिखाई दे जाती है परन्तु मुझे जनवरी से लेके अपरेल तक का इसकी total unit का sum मुझे चाहिए एक वार में अपने function को edit करने के लिए इस पर mouse की button को दोवार click करेंगे यहाँ से हम two को backspace से remove करेंगे shift के साथ curly bracket को open करेंगे आप देखेंगे इस table के अंदर जनवरी है जो उसने sale किया हुआ है वो second number रो में है third, four and fifth तो हम second यहाँ पर type करेंगे कॉमा, फर्वरी हमारा third रो में है कॉमा, मार्च, four, कॉमा और five shift के साथ curly bracket को close करेंगे और h lookup से पहले पर equal के बाद हम यहाँ पर sum function को insert कराएंगे bracket open और मैं कीवोड से प्रेस करूंगा एक साथ control shift plus enter control shift plus enter हम जैसे ही प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको जै का जो total sum है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा वो total मैंने यहाँ पर पहले से ही निकाला हुआ है अब जैसे ही मैं कपिल का रिकॉर्ड चेक करना चाता हूं उसने टोटल यूनिट कितनी सेल की हैं उसने प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर जो उसने टोटल यूनिट जनवरी से लेकर अप्रेल तक सेल की हैं उनका इस कशंगा निकलके यहां पर आ जाता है एक वार हम फिर से इस फंक्शन को रेपीट करते हैं ऐस्व अपर चाराWow नमबर वन में हम एचलो काफ़ फंक्शन को इंसेट कराएंगे लुक अफ वेडियू में कपिल को मैं सेट करूंगा कॉमा कम्पिलीट टेवल को हम यहां से स्वेट करेंगे उसको गॉमा लगाएंगे शिप्ट के साथ करली ब्रैकिट ओपन करेंगे और जिस जिस रो में मेरा record है उसको मैं आपे manually type करेंगे मुझे second row से लेके मुझे third comma four comma five यानि कि मुझे जनवरी से लेके अप्रेल तक का समझ चाहिए shift के साथ करनी bracket को close करेंगे comma लगाएंगे exit match के लिए zero press करेंगे bracket को करेंगे close और keyword से हम press करेंगे control plus shift plus enter control आप जैसे ही प्रेस करेंगे आपके सामने यहां पर total calculation होके आ जाती है तो इस प्रकार से आप hlook-up function का प्रियोग करके आसानी से सम calculate कर सकते हैं थैंक्स पोर वाचिंग माई YouTube चैनल